नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की। आज जो संपादकीय आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं उसमें से पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है वीक एट द टॉप, इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू से और वहीं दूसरा संपादकीय बैक टू द हाउस इसे भी लिया गया है द हिंदू से। परंतु ये दोनों संपादकीय वो हमारी पाठ्यक्रम के दृष्टिकोण से उपयोगी नहीं है, क्योंकि वीक एट द टॉप यह बिहार चुनाव से संबंधित है, जबकि बैक टू द हाउस यह बाईपोल इलेक्शन से संबंधित है, मतलब उपचुनाव से संबंधित है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है सेंटर एंड स्टेट, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से। यह संपादकीय आधारित है फाइनेंस कमीशन पर। तो हमने कल के संपादकीय में फाइनेंस कमीशन के द्वारा जो रिपोर्ट सौंपी गई है तो उस रिपोर्ट के संदर्भ में क्या-क्या बातें हो सकती हैं, क्योंकि अभी रिपोर्ट में क्या-क्या अनुशंसाएं की गई है वह सार्वजनिक नहीं हुई है, तो उस रिपोर्ट से संबंधित कि क्या-क्या उसमें बातें हो सकती है उस पर हमने चर्चा कर ली है। तो आज के इस वीडियो में हम बिजनेस स्टैंडर्ड में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है through a crystal ball darkly पर चर्चा करेंगे। यह जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इसका आधार है धीमी आर्थिक वृद्धि के परिणाम, और यहां पर जो धीमी आर्थिक वृद्धि है वह मध्यम अवधि है, मतलब 2021-22 के बाद के 5 वर्षों तक की बात इस आलेख में की गई है। अब देखिए कि आर्थिक कार्य के आकलन का आखिर आधार क्या होता है। तो एक रोजगार सृजन और दूसरा वृद्धि की दर। तो 2004-5 से लेकर 2017-18 तक वृद्धि दर की अगर बात करें तो यह वृद्धि दर कितनी रही, 7% या उससे ज्यादा। परंतु रोजगार स्थिति की अगर बात की जाए तो वह संतोषजनक नहीं है। नेशनल सैंपल सर्वे के आंकड़ों के अनुसार 2011-12 के बाद बेरोजगारी दर में 3 गुनी वृद्धि हुई और यह कितनी हुई बढ़कर 6%। वहीं 15 से 29 आयु वर्ग में बेरोजगारी की दर में 3 गुनी वृद्धि हुई और यह वृद्धि दर कितनी हो गई बढ़कर 18%। वहीं अगर हम बात करें लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, मतलब श्रम शक्ति भागीदारी दर की, तो इसमें देखें कितनी गिरावट हुई है। इसमें गिरावट हुई 64% से गिरकर कितनी 50%।
और अगर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट में महिला की अगर हम बात करें तो फिर महिला भागीदारी में कितनी गिरावट हुई? वह 43% से गिरकर हुई कितनी? 23%। अब जरा एक नजर आप डाल लीजिए लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट में यह क्या होता है, तो यह जो लोग कार्य करते हैं उनकी संख्या और कुल कितने लोग काम करने लायक है, मतलब कुल कार्यशील आबादी, इनका अनुपात होता है। मतलब ये कि श्रम शक्ति भागीदारी दर या लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट या कुल श्रम करने वाले लोग और कुल कार्य करने वाले जो लोग होते हैं उनकी आबादी का अनुपात होता है। तो इसका मतलब यहां पर यह है कि भारत जो अन्य एशियाई देश हैं, चाहे वो चीन हो, इंडोनेशिया हो, वियतनाम हो और बांग्लादेश हो, उनकी तुलना में रोजगार सृजन के मामले में भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं है। अब देखिए आगे यहां पर यह कि CMIE मतलब centre for monitoring Indian economy, तो इसके अनुसार 2017-18 के बाद से वृद्धि दर में गिरावट देखी गई है और 2020-21 वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में ही कोरोना महामारी के कारण वृद्धि दर में क्या रही, उसमें नकारात्मकता देखी गई है। इतना ही नहीं, अगर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट की बात करें तो फिर इसी 2020-21 के शुरुआत में क्या देखा गया, उसमें कितनी गिरावट हुई, या गिरकर 40% से नीचे चली गई। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यहां पर यह है कि देश में कुल जितने भी कार्य करने वाले लोग हैं, मतलब जो कार्य कर सकते हैं, तो 1 अरब लोग हैं वो, तो मतलब यहां कि उसमें से कितने लोग काम कर रहे हैं, तो 40 करोड़ से भी कम लोग काम कर रहे हैं। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर वृद्धि दर में गिरावट होती है तो फिर जो रोजगार सृजन की दर है उसमें भी कमी होगी, और अगर रोजगार सृजन दर में कमी होगी तो फिर इसका परिणाम क्या होगा? इसका परिणाम यह होगा कि आबादी की आय में भी कमी होगी। तो फिर इसका परिणाम क्या होगा? देखिए परिणाम क्या होगा, तो अब हम विभिन्न परिणामों पर चर्चा करते हैं। अगर वर्तमान की बात की जाए तो सामाजिक और राजनीतिक ये दोनों तनाव मौजूद हैं, और जिन सामाजिक और राजनीतिक तनाव की हमने बात की वो देखें किस स्वरूप में है। वह धर्म के, वर्ग के, प्रांत के, लैंगिक आधार, इन स्वरूप में मौजूद है। आजादी के बाद से देश में जो विविधता है, इन विविधताओं के कुशल प्रबंधन के लिए सरकार ने कार्य किया, चाहे कोई भी सरकार हो, और इनका कुशल प्रबंधन हो या प्रत्येक सरकार के लिए यह एक चुनौती रही।
और जब आर्थिक वृद्धि में तेजी होती रहती है तो फिर ये जो विभिन्न वर्गों में मतभेद होते हैं वो क्या होते हैं, वो छुप जाते हैं। परंतु धीमी वृद्धि और निम्न रोजगार दर की स्थिति में तनाव में वृद्धि होती है और यह जो तनाव में वृद्धि होती है वह सामाजिक और राजनीतिक इन दोनों स्तरों पर अप्रिय परिस्थितियों के रूप में मौजूद होती है। जैसे देखिए कि कानून व्यवस्था की अगर स्थिति की बात की जाए तो वह स्थिति खराब हो जाती है। महिलाओं के विरुद्ध अपराध की अगर बात की जाए तो फिर उसमें वृद्धि हो जाती है। अब आगे हम फिर देखें दूसरे परिणाम पर, तो अगर धीमी वृद्धि दर है तो फिर यह केंद्र और राज्य के बीच में भी तनाव में वृद्धि करता है। वह कैसे? देखिए, धीमी वृद्धि दर का मतलब क्या है? मतलब है आर्थिक गतिविधियों में संकुचन का होना। आर्थिक गतिविधियां अगर संकुचित होती हैं तो फिर क्या होता है? तो रोजगार दर में गिरावट आती है और जो आय है उसमें भी गिरावट देखी जाती है। फिर इससे क्या होता है? इससे बाजार में मांग में कमी आती है और जब बाजार में मांग में कमी आएगी तो फिर क्या होगा? तो फिर पूर्ति में भी एक समय के बाद कमी आएगी। इन सब का परिणाम क्या होगा? इन सब का परिणाम होगा कर संग्रह में कमी। कर संग्रह में कमी किन की? केंद्र सरकार की और राज्य सरकार की। तो मतलब ये कि दोनों स्तरों की सरकारों के राजस्व संग्रह में कमी। फिर इससे क्या होगा? इससे यह होगा कि केंद्र के द्वारा राज्यों को जो राजस्व हस्तांतरण किया जाता है उस राजस्व हस्तांतरण में कमी आएगी और फिर जीएसटी क्षतिपूर्ति है उसमें भी बाधा दिखने को मिलेगी। तो फिर इससे क्या होगा कि संघीय ढांचा प्रभावित होगा। फिर आगे देखिए एक परिणाम कि धीमी वृद्धि क्या है कि यह वैश्विक छवि को भी प्रभावित करेगा। वह कैसे, वो देखिए। 1990 से लेकर 2000 के दशक तक भारत की आर्थिक स्थिति मजबूत रही और इस अवधि में वैश्विक स्तर पर भारतीय स्थिति में मजबूती देखी गई। जैसे भारत और अमेरिका के बीच में परमाणु समझौता और असैन्य समझौता। तो इसका मतलब यहां पर यह है कि एक देश जितना मजबूत होगा, एक देश में जितनी समृद्धि होगी, विश्व के अन्य देशों के साथ उसका दोस्ताना संबंध उतना ही अच्छा होगा। फिर एक और परिणाम पर हम चर्चा करते हैं, वह क्या है? वह यह है कि पड़ोसी देशों के संदर्भ में, तो धीमी वृद्धि पड़ोसी देशों के संदर्भ में वह उसे कैसे प्रभावित कर सकता है, जरा वो देखिए। अब देखिए, पश्चिम में पाकिस्तान और उत्तर में चीन, इन दोनों के साथ सीमा विवाद सहित अन्य समस्याएं मौजूद हैं।
अगर मध्यम अवधि में धीमी आर्थिक वृद्धि रही तो इसके कारण सशस्त्र बलों के आधुनिकीकरण और आवश्यक उपकरणों को प्राप्त करने में भी कठिनाइयां आएंगी। यह सही है कि भारत क्वाड का भाग है, परंतु क्वाड से लाभ भी एक सीमा तक ही भारत को प्राप्त हो सकता है, क्योंकि क्वाड में शामिल जो देश हैं वह युद्ध के समय में प्रत्यक्ष सैन्य सहायता करेंगे, यह शंका की बात है। मतलब ये कि इस पर हम निश्चित रूप से नहीं कह सकते। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि रक्षा क्षमता के मामले में भारत को आत्मनिर्भरता प्राप्त करनी होगी, और यह आत्मनिर्भरता कैसे प्राप्त की जा सकती है? यह प्राप्त की जा सकती है तेज आर्थिक विकास और मजबूत अर्थव्यवस्था के द्वारा। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि इस अल्प अवधि में, ध्यान देगा, अल्प अवधि में रक्षा क्षेत्र में भारत अभी जितना व्यय कर रहा है, भारत को इस रक्षा व्यय के वर्तमान स्तर में वृद्धि करने की आवश्यकता होगी। लेकिन उसके साथ ही एक और भी कार्य करना पड़ेगा। वह कार्य क्या है? वह कार्य है कि गैर जरूरी और लोक लुभावन जो व्यय सरकार के द्वारा किए जाते हैं उसमें कमी करनी होगी। अब देखिए कि अगर मध्यम अवधि में वृद्धि दर साढ़े तीन प्रतिशत या उससे अधिक होती है तो यह अच्छी स्थिति मानी जा सकती है, मतलब यह कि स्थिति बेहतर है। परंतु इसके लिए क्या-क्या करने की जरूरत है वो देखिए। इसके लिए राजकोषीय, मौद्रिक और वित्तीय नीतियों में अनुशासन को अपनाए जाने की आवश्यकता है। फिर वहीं सतत आर्थिक सुधार को भी अपनाए जाने की आवश्यकता है, जैसे केंद्र सरकार ने हाल के दिनों में कुछ सुधारों को अपनाया है, जैसे कृषि विपणन से संबंधित सुधार, श्रम कानून से संबंधित सुधार। वहीं संरक्षणवादी नीतियों को बढ़ावा नहीं देना होगा और बात करनी होगी क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी की और इसकी उपयोगिता को समझना होगा, क्योंकि जब अर्थव्यवस्था खुली होती है तो फिर निर्यात वृद्धि में तेजी आती है, देश में प्रतिस्पर्धा का माहौल बनता है और ये मिलकर उच्च आर्थिक वृद्धि को प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार इस आलेख में हमने धीमी आर्थिक वृद्धि के परिणामों पर चर्चा की। अब इससे संबंधित एक प्रश्न प्रश्न है कि धीमी आर्थिक वृद्धि के विभिन्न परिणामों की चर्चा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.